Study iq PCS में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं वीरत दुबे। आज हम लोग जानेंगे राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह के बारे में। पंद्रहवीं राष्ट्रपति श्रीमती draupadi murmu जी पहली आदिवासी राष्ट्रपति बन गई हैं। महिलाओं का प्रतिनिधित्व करने के साथ वह देश की कुल आबादी के साढ़े आठ फीसदी से कुछ ज्यादा आदिवासी समुदाय का प्रतिनिधित्व करती हैं। लेकिन जनजाति की बात करें तो वह संथाल जनजाति से ताल्लुक रखती हैं। भील और गोंड के बाद संथाल जनजाति की आबादी आदिवासियों में सबसे ज्यादा है। राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण के इस वीडियो में हम आगे जानेंगे संवैधानिक प्रावधानों के बारे में। क्या शपथ लेते हैं राष्ट्रपति, 25 जुलाई को ही राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण क्यों हो रहा है और कौन-कौन से महानुभाव राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होते हैं। आइए सबसे पहले जानते हैं संवैधानिक प्रावधानों के बारे में। संवैधानिक पदाधिकारियों की शपथ का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुसूची 3 में है। हालांकि इसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्य के राज्यपालों की शपथ का उल्लेख नहीं है। इस संवैधानिक पद के लिए शपथ का अलग-अलग अनुच्छेद में वर्णन किया गया है। मसलन राष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख अनुच्छेद 60 में, उपराष्ट्रपति की शपथ का उल्लेख अनुच्छेद 69 में और राज्यपाल की शपथ का उल्लेख अनुच्छेद 159 में दिया गया है। राष्ट्रपति शपथ ग्रहण से पूर्व कौन सी शपथ लेते हैं? राष्ट्रपति को शपथ दिलाने का कार्य सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश द्वारा किया जाता है, जो कि उनके द्वारा बोले गए इस वचन को दोहराने का कार्य करते हैं। वचन के अनुसार, मैं ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन करूंगा तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूंगा और मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूंगा। इंग्लिश में इसी चीज को कुछ इस प्रकार से बोला जाएगा, I do swear in the name of God solemnly affirm that I will faithfully execute the office of President or discharge the function of the President of India and will do the best of my ability, preserve, protect and defend the Constitution and the law, and that I will devote myself to service and well-being of the people of India. 25 जुलाई को ही वर्तमान समय में शपथ ग्रहण समारोह की परंपरा क्यों हो रही है, आइए इसका पूरा इतिहास जानने का प्रयास करते हैं। देश में 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र लागू हुआ। उसी दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद देश के पहले राष्ट्रपति बने। तब तक देश में लोकसभा के चुनाव नहीं हुए थे। उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहली बार लोकसभा और राज्यों की विधानसभा के चुनाव हुए। इसके बाद राष्ट्रपति चुनाव हुए। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 13 मई 1952 को जीतकर फिर से इस पद पर पहुंचे। उन्नीस सौ सत्तावन में लगातार दूसरी बार जीतकर राष्ट्रपति प्रसाद राष्ट्रपति बने। डॉक्टर प्रसाद 12 साल तक इस पद पर बने रहे।
तेरह मई उन्नीस सौ बासठ को उनका कार्यकाल पूरा हुआ और डॉक्टर राधाकृष्णन देश के दूसरे राष्ट्रपति बने और उन्होंने भी अपना कार्यकाल पूरा किया। पांच साल बाद तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ को डॉक्टर जाकिर हुसैन देश के तीसरे राष्ट्रपति बने। डॉक्टर हुसैन अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर सके और तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर को उनका निधन हो गया। हुसैन के निधन के बाद उपराष्ट्रपति वीवी गिरी कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। इसके बाद होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में उम्मीदवार बनने के बाद उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। वीवी गिरी के इस्तीफे के बाद उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह कार्यवाहक राष्ट्रपति नियुक्त हुए। चुनाव प्रक्रिया पूरी होने के बाद 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को वीवी गिरी राष्ट्रपति बने। गिरी ने अपना कार्यकाल पूरा किया। गिरी के बाद 24 अगस्त 1974 को फखरुद्दीन अली अहमद नए राष्ट्रपति बने। अहमद कार्यकाल पूरा नहीं कर पाने वाले दूसरे राष्ट्रपति बने। 11 फरवरी 1977 को उनका निधन हो गया। अहमद के निधन के बाद उपराष्ट्रपति बी डी जत्ती कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। इसके बाद चुनाव हुए। चुनाव के बाद 25 जुलाई 1977 को नीलम संजीव रेड्डी देश के नए राष्ट्रपति बने। तब से लेकर अब तक राष्ट्रपति ने अपना कार्यकाल पूरा किया है। प्रत्येक राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा करते रहे हैं। इसी वजह से 25 जुलाई को नए राष्ट्रपति शपथ लेते हैं। तब से अब तक 9 राष्ट्रपति 25 जुलाई को शपथ ले चुके हैं और अब 10वें राष्ट्रपति के रूप में श्रीमती मुर्मू जी ने शपथ लिया है। राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण में कौन-कौन से लोग शामिल होते हैं? राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण समारोह में भारत के मुख्य न्यायाधीश के अलावा उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष, राज्यसभा के उपसभापति, केंद्रीय मंत्री समेत अन्य कई हस्तियां शामिल होती हैं। शपथ ग्रहण के पश्चात राष्ट्रपति इन गणमान्य अतिथियों से मुलाकात करते हैं। तो आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही। आशा करते हैं आप सभी लोगों को दी गई जानकारी बहुत पसंद आई होगी। और study I Q P C S YouTube channel को यदि अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ Study iq PCS इस नाम से आप हमें टेलीग्राम पे भी संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों का एसडीएम बनने का सपना Study iq PCS पूरा करने में पूरी तरीके से सक्षम हो रहा होगा। इसी उम्मीद के साथ फिर मुलाकात करेंगे अगले सत्र में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।